omshanti, आप सबको स्वागत है। हमारा ऑलमोस्ट एक हफ्ते का रिकॉर्डिंग मिस हो चुका है बिकॉज ऑफ ट्रैवलिंग एंड सेवा। तो हम दो दो रिकॉर्डिंग्स ट्राई करेंगे हर दिन अपलोड करने की। तो आज परमपिता परमात्मा हमें कहते क्या हैं उस पर चलते हैं। परमात्मा कहते हैं कि हमें स्वमान की सीट पर सेट होना चाहिए ताकि हम औरों को भी सम्मान दें और हम माननीय बन पाएँ। श्रेष्ठ सम्मान की सीट पर रहे सर्व को सम्मान देने वाले सर्व के माननीय भवा। खुद स्वमान की सीट पर रहेंगे, सेल्फ को रिस्पेक्ट करेंगे तो औरों को भी रिस्पेक्ट कर पाएंगे। हम जैसे अपने बारे में सोचते हैं उसके अनुसार हम औरों के बारे में भी सोचना शुरू करते हैं। अगर हम स्वयं असंतुष्ट हैं तो हम औरों से भी असंतुष्ट होते हैं। स्वयं अगर हम अपने आदतों को पसंद नहीं करते तो हम औरों के अंदर भी कमियां देखना शुरू कर देते हैं। तो परमात्मा कहते हैं सदा अपने श्रेष्ठ स्वमान में स्थित रहे, निर्माण बन, सबको सम्मान देने देते चलो तो यह देना ही लेना बन जाएगा। देना ही लेना बन जाएगा। लेकिन उसके पहले स्वमान की, सेल्फ को, आत्मा का मान, शरीर का मान नहीं, आत्मा को मान देना, आत्मा को रूहानी रिस्पेक्ट देना। तो निर्माण बन सबको, निर्माण मीन्स हम्बल बन, सबको सम्मान देते चलो तो ये देना ही लेना बन जाएगा। सम्मान देना अर्थात उस आत्मा को उमंग उत्साह में लेकर आगे करना। सम्मान देना अर्थात उस आत्मा को उमंग उल्लास में लाकर आगे करना। आप किसी को उमंग उल्लास में तभी ला सकते हो जब आप उसको महसूस कराते हो कि आप ये जो चीज़ है, ये जो प्राप्ति है, उसको आप डिज़र्व करते हो, क्योंकि आपके अंदर ये ये गुण हैं, आपके अंदर ये शक्तियाँ हैं। सो आप डिज़र्व करते हो कि आपको ये प्राप्ति मिले, आपको ये पोस्ट पोजीशन मिले। हम रूहानी पोस्ट पोजीशन की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो सदा स्वमान में रहने से सर्व प्राप्तियां स्वतः हो जाएंगी। सदा स्वमान में रहने से सर्व प्राप्तियां स्वतः हो जाएंगी। स्वमान के कारण विश्व सम्मान देगी और सर्व द्वारा श्रेष्ठ मान मिलने के पात्र माननीय बन जाएंगे। स्वमान के कारण विश्व सम्मान देगी। स्वमान के कारण हम जब स्वमान की सीट में बैठते हैं selfrespect की, तो विश्व सम्मान देगी और सर्व द्वारा श्रेष्ठ मान मिलने के पात्र माननीय बन जाएंगे। लेकिन सबसे पहले है स्वमान। स्वमान, वो भी सोल कॉन्शियस स्वमान, आत्मीय स्वमान, ये क्या होता है ये हम brahmakumaris में सीखते हैं और हर दिन मुरली में स्वमान के पॉइंट्स मिलते हैं। जैसे परमात्मा पिता कहते हैं मैं सर्वशक्तिवान हूँ तो तुम मास्टर सर्वशक्तिवान हो। मैं त्रिलोकीनाथ हूँ तो तुम मास्टर त्रिलोकीनाथ हो। तुम्हारा भी हक है, तुम जब चाहो ऊपर नीचे पूरे दिन भर तीनों लोकों की सैर कर सकते हो। तो ये स्वमान है हमारे।
है ना? मैं उपराम हूँ, ऊपर रहने वाला रामा हूँ तो तुम भी उपराम अवस्था में मास्टर उपराम बन सकते हो। तुम भी दुनियावी बातों से ऊपर उठ सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हमें मिलती हैं जिसके कारण हम स्वमान में रहते हैं, selfrespect में रहते हैं, किसी से फ्रस्ट्रेट इरिटेट नहीं होते हैं या किसी प्रॉब्लम से हम घबराते नहीं हैं और हम उठते रहते हैं। इसको सीखने के लिए आप brahmakumaris सेंटर में जाएं और सात दिन का कोर्स करें और गहराई से समझेंगे। omshanti इसके साथ।